बारह तेरा ब्यक्ति हुए सब रुद्ध साह दल नायक पंडित यवर बिरुद्ध साह संग कुछ सेवक कुछ गायक तवसन सम्मत मेथा साधन पैरों वाली गाड़ी उबर खाबर युकते रास्ता यवर कटेली जाड़ी दिन भर चलते चलते जैसे हो जाती थी साम पढ़ता वहीं पढ़ा उप्रेम से यव भोजन बिस्त्राम मैन पुरी से चलते चलते लगवग दस दिन बीते सीधी की सीमा में पहुझे जहां सेरे उचीते साम हुई फिर रात हुई और तब तक बनी बियारी लगे बुलाने भोजन खातिर नाव धीमर बारी एक साथ पंगत में बैटे और प्रेम से खाए फिर सोने के लाने बिस्तर तरु के निकट लगाए प्रव की लीला को क्या कहना मिटे नहीं अनहूनी प्रकित कभी भी नहीं देखती सोधी और सलूनी जहां रात को तरु के नीचे दलबल साजे सोए पानी पत्थर यो आंधी के बीच प्रकित ने बोए महा प्रले हो गया अचानक ऊपर बिख्ष गिरा बचे चार जो जगे जल्द ही बांकी वहीं मरे हाहा कार मचा निर्जन में मानो सिक्के तूटे क्या अपराद हुआ था मुझसे अपने साथी चूटे यह वसीधी पहुँचें बहला दुर गटना होई जिए तच्छाती पीट पीट कर रोए यह मन में पच्छताते अच्छा होता अगर इन्हें हम साथ नहीं साथ में लाते रोते रहे निरंतल लेकिन नहीं हाथ कुछ आया मन में सोचे साथी खोकर केबल अपयस पाया मन मलीन हो गया वहीं पे फिर फिरा ललक में पानी हाई बिधाता क्या उगढ़ डाली अपनी करूर कहानी लगे सोचने सीमा पर ही हमें नहीं अब जाना फाग उड़ैसा पुरी पहुँच कर हम को नहीं मनाना बचने वालों की संख्या का कर दें यहां खुलासा चार बचे थे चार धाम से जिनकी प्रवल पियासा पहला पंडित गोत्र लोहाडी और सुसीला रानी अनुज बिरुद्ध तीसरा चाउथा रुद्ध रसास ग्यानी चार आदमी बचे रहें दुर घरना में एक माह तक दुईनी रहे रमाए सी माह से आगे ना पीछे पर्त तक नहीं बढ़ाए नहीं है जब दुर्मिल दिन आते हाथ हों से जलने लगता बेद पुरान बताते कैसे कैसे दिन कटते थे कैसी कैसी राते पराकास्टा की पीना यब बनती नहीं बताते क्या से क्या हो गया यचानक बिखरे पूरे सपने मिलने को मिल जाएंगे पर अपने होते अपने उहा पोहा युक्त थी इस्थित और हाथ कमजोर आखों में होती थी राते लेकिन मन में भोर अभी पहिर सपन खताम होगा रहते रहते पता चला की कुछ पर देसी रहते फैली चर्चा जन मानस में पता नहीं क्या करते तो बढ़ते बढ़ते बात चंदेलों के कानों में गूजी पता लगाओ चिडियों का की है कच्ची या भूजी पूर्व सीमा बर्ती में था बर्दी राजगर आना जिन का था संबंध पूर्व से रीवा आना जाना पहले सुनकर रीवा आना जाना लगा रहा बर्दी वाले राज़ आके तो उई चर्चा चेली कि एक महीने से पर्देशी आई के रहनी धमाए है कि यहीं तू पता लगावै सोने और गोपत के संगम में है इस्ठिद बर्दी जहान गर्मी में यतिगर्मी और नजादा सर्दी यहां सोने गोपत के मिलाने हुँ ही त्याई बर्दी बिक्रम सम्मत सत्रा सव उन तिसकी बात रही आवसन सोला सव बहत्तर किया कथा सही रीवा के राजा यनूप सिन इनी दिनों थे सासक बाइसमी पीड़ी के नाते जो थे सत्ता के साधक बड़े बहादूर तेगा बाले थे पुर्वजबल साली संक्ट चाहे जितना याये किंतम बदले पाली चंदेलों का राजपाटे और उनका राजगराना राजा राम बहादूर सिन्थे सचमुच जाना माना पता चला परदेशी का जब राजा ने बुलबाया रुद्रसा से साक्षात कर समझे सारी माया रुद्रसा ने साफ साफ ही सची कथा सुनाई तब राजा के अंतर मन में बात समझ में आई बात चीत बक्तब कला से उभर गया बिक्तित्तो जगह बनी राजा के मन में है इनका अस्तित्तो निश्चित रुद्र साहें चत्री और बंस चोहान भासा सहली से लगते हैं बलसाली बिद्वान तो राजपाट के रक्षा खातिर होती थी कुछ सेना जिनका कर्म सुरक्षा करना या और न लेना देना करनी पड़ी लडाई तो फिर पर न पीछे आए प्राण नुचावर हो जाए पर आँच न आने पाए बर्दी राजा की सेना में ऐसा सैनिक होते जो खुद की तलवार पास में और छत्री के पोते नियमे और कानून वहां का दोनों भाई समझे कैसे हो सेना में भरती इसी प्रसंद में उलजे प्रस्द प्रगत के खीच रहा था बस पीछे को पाऊं क्योंकि अटके रहे राह में छोण शाण कर गाऊं राजा की सेना में राजा कारे न करना चाहे पर याफ़त के वे मारे थे इससे जुकी निगाहे भाई से भाई ने पूशा ऐसा कौन उपाए सेना में सैनिक बन जाए जिससे बड़े प्रभाव सोचें कि सैना में सैनिक बन जाए तो कुछ तो प्रभाव बढ़ी पंद्रह दिन मुश्किल से बीते मानो दबे दब आये किन्त प्रस्ण उठता है आखिर कैसे पेट शलाएं सुबह सुबह जब रुद्र साह जी एक दिन सो कर जागे तीन नेवला पंक्ति बर्दसा भागे आगे आगे ऐसे तैसे दिन बीते कुछ हुई मुनादी ताजा सिग्र भरेंगे सैनिक सेना बर्दी वाले राजा सेना में भर्दी के खातिर अस्तस्त मैं आए किन्त पासना जिनके चाकूवे तफसीर न लाएं बीर बहादूर यवदल अबलसाली थे ही दोनों भाई उमर पड़ा उस्तसा अंतता कैसे पड़े रहाई दोनों भाई के विचार में युक्ति एक उगए आई और कास्ट की दो तलवारे दोनों ने बनवाई दोनों को आएगे के तलवार देखावाए के तलवार अब लोही की बनवाई लेकर उखे न रहा है ते कठवा थे दोनों ने बनवाई लकडी की तलवार बनी या लगी लोह की मूठी पड़ी म्यान के भीतर तब फिर कौन कहेगा जूठी साक्षात के लिए पूत ये ऐसे कुछ बिवस्थित राजा के सम्मुक प्रमाण में सीधे हुए उपस्थित राजपूत थे मैनपूरी के थे दोनों बलसाली युद्ध भूम में उन्हें सिधे थी मानो देवी काली राजा ने देखा दोनों के लटक रही तलवारे बीर वहादुर के पौरुस से तुर्ट हुए तयार अब सेना में भरती होकर सैनिक कापत पाए प्रथम में युद्ध की प्रथम विजयपत फूले नहीं समाए जहां सुरक्षा करनी होती दोनों भाई जाते और अपने हाथों से दुसमन का सीधे गला दवाते चाहे जितना कठिन कारे हो कभी नहीं घवर आए रण के प्रिष्ट भूई पर दोनों पहला नम्मर पाए जब लड़ाई के वो नम्मर हो तो पहला नम्मर पावर रहे बड़े बहादुर रुद्र सा हैं चर्चा ऐसी फैली भले लिये हैं दोनों भाई तरवारे मटमैली राजा रण काउसल से इनके मन मान रहे थे लोहा ये चौपाई नहीं बलकि ये हैं पर उसके दोहा